दोस्तों, ये जो आप कनेक्शन देख रहे हो ये एक DOL starter का कनेक्शन है। जैसे कि आप देख रहे हो जो स्टार्ट पुश बटन है इसको प्रेस करने से motor ऑन हो गया और स्टॉप पुश बटन को प्रेस करने से हमारा motor ऑफ हो गया। लेकिन इसी कनेक्शन में मैंने एक और कनेक्शन को ऐड कर दिया हूँ, यानी कि ये जो मेरे पास में पुश बटन है इस पुश बटन को यदि मैं प्रेस करता हूँ तो मेरा motor ऑन हो जाएगा, लेकिन जैसे मैं पुश बटन को रिलीज करूँ motor तुरंत ऑफ हो जाएगा। यानी कि ये जो हमारे पास में कनेक्शन है ये DOL starter का कनेक्शन और साथ ही साथ में jogging circuit का कनेक्शन है। यानी कि आज के इस video के माध्यम से हम यही सीखने वाले हैं कि हम किस प्रकार से DOL starter में jogging circuit को ऐड करेंगे। अब ये jogging circuit क्या होता है एक बार समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, नॉर्मली आपने देखे होंगे जो हमारा DOL starter होता है, यदि हम उसमें होल्डिंग सर्किट नहीं बनाते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है, जब हम पुश बटन को प्रेस करेंगे हमारा motor ऑन रहेगा, लेकिन जैसे ही हम पुश बटन को रिलीज करते हैं हमारा motor ऑफ हो जाता है। तो यदि आप कोई होल्डिंग सर्किट नहीं बनाते हो तो उसको हम कहते हैं इंचिंग कनेक्शन। ये हमारा इंचिंग कनेक्शन हो गया। जब तक हम पुश बटन को प्रेस करेंगे हमारा motor रन करेगा और जैसे ही पुश बटन को रिलीज करेंगे motor हमारा ऑफ हो जाएगा। और इसी inching circuit को हम jogging circuit भी कहते हैं, ठीक है। अब ये जो हमारा inching circuit है, यदि आप इसमें एक होल्डिंग सर्किट भी ऐड कर देते हो, यानी कि पुश बटन को रिलीज करने के बाद भी आपका motor यदि रन करता है तो उसको हम कहते हैं नॉन inching circuit. तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि inching circuit क्या होता है और नॉन inching circuit क्या होता है, ठीक है। अब चलिए दोस्तों हम ये सीख लेते हैं कि हम किस प्रकार से एक नॉर्मल ड्यूअल स्टार्टर में inching circuit को ऐड करेंगे। तो ड्यूअल स्टार्टर में jogging circuit को बनाने के लिए सर्किट डायग्राम ये है। इस सर्किट डायग्राम को हम एक बार समझ लेते हैं। देखिए जो हमारा फेज सप्लाई होता है, फेज सप्लाई सबसे पहले आके हमारे एमसीबी में कनेक्ट होता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो जो हमारा फेज सप्लाई है वो सीधे आके एमसीबी के इनपुट टर्मिनल पे कनेक्ट हुआ है। अब ये जो हमारा एमसीबी है, एमसीबी से जो फेज सप्लाई जाएगा वो स्टॉप पुश बटन में जाना चाहिए। तो हमने क्या किया, ये जो हमारा एमसीबी का फेस वाला टर्मिनल है, इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके जो हमारा स्टॉप पुश बटन है, इस स्टॉप पुश बटन को इनपुट पावर सप्लाई दे दिए। अब ये जो स्टॉप पुश बटन है इससे output power supply start push button में चला गया है। तो इसके लिए हमने क्या किया, ये जो हमारा स्टॉप पुश बटन है इससे हमने एक वायर को कनेक्ट किए हैं और इस वायर को ले जाके जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसको इनपुट पावर सप्लाई दे दिए। अब इस स्टार्ट पुश बटन से जो पावर सप्लाई जाएगा वो ऑक्सिलरी रिले में चला जाएगा। मेरे पास में 230 वोल्ट का ऑक्सिलरी रिले नहीं था, इसीलिए मैंने एक कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल कर लिया हूँ। तो अभी के टाइम पे आप ये समझ लीजिए कि ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है ये एक ऑक्सिलरी रिले है, ठीक है। अब ये जो हमारा ऑक्सिलरी रिले है इसको power supply start push button से चला गया है। तो इसके लिए हमने क्या किया, ये जो स्टार्ट पुश बटन है इससे आउटपुट पावर सप्लाई जो हमें मिलेगा इसको ले जाके डायरेक्टली जो हमारा कॉन्टेक्टर है, कॉन्टेक्टर का जो ए वन टर्मिनल होता है उस टर्मिनल पे हमने फेज सप्लाई को लाके कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये जो सर्किट डायग्राम था इसको हमने देख लिए। अब इसी स्टॉप पुश बटन से जो आउटपुट पावर सप्लाई आया है उसको ले जाके jog स्टार्ट पुश बटन के साथ भी कनेक्ट किया गया है। तो इसके लिए हमने क्या किए, ये जो स्टॉप पुश बटन है इसी के आउटपुट टर्मिनल से एक और वायर को कनेक्ट करके जो हमारा दूसरा स्टार्ट पुश बटन है, यानी कि jog start push button है, इसको हमने इनपुट पावर सप्लाई कनेक्ट कर दिए। अब ये जो jog स्टार्ट पुश बटन है, इससे जो पावर सप्लाई जाएगा वो पावर कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल पे चला जाएगा। तो हमने यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लाके सीधे ही जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है, यानी कि जिसके द्वारा हम motor को चालू और बंद करेंगे, उस कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल, यहाँ पर इसका ए वन टर्मिनल है, तो इस टर्मिनल पे हमने इस वायर को कनेक्ट कर दिए, ठीक है। अब ये जो हमारा ऑक्सिलरी रिले है, इसको होल्ड करके रखने के लिए एक होल्डिंग सर्किट बनाया गया है। होल्डिंग सर्किट हमने इस स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट कर दिए हैं। हमने यहाँ पे क्या किए, ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है, इसको जो इनपुट पावर सप्लाई आ रहा है, उसी इनपुट पावर सप्लाई से हमने एक वायर को लूप करते हुए इसको ले जाके जो हमारा ऑक्सिलरी रिले है, यानी कि कॉन्टेक्टर है, इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है, ये जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है, इसको हमने इनपुट पावर सप्लाई यहाँ पे कनेक्ट कर दी है। अब इस एनओ कॉन्टैक्ट से जो पावर सप्लाई जाएगा वो सीधे जाके हमारा जो ऑक्सिलरी रिले है इसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट हो जाएगा। तो इसके लिए हमने सिंपली यहाँ से एक वायर को लूप करके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया, यानी कि इस कॉन्टेक्टर को होल्ड करके रखने के लिए हमने सर्किट डायग्राम बना दिया। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है, इसको power supply stop push button से ही दिया गया है। सेम टू सेम ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है, इसको भी हमें power supply stop push button के आउटपुट टर्मिनल से देना है। तो इसके लिए मैंने क्या किया हूँ, ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है, इसको जो पावर सप्लाई दिया गया है, इसी से मैंने एक वायर को लूप करके इस एनओ को इनपुट पावर सप्लाई दे दिया हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो येलो वायर के द्वारा मैंने एनओ कॉन्टैक्ट को दूसरे एनओ कॉन्टैक्ट के साथ में लूप कर दिया हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो ये जो येलो वायर है ये हमारा NO contact to NO contact loop है। अब इस एनओ कॉन्टैक्ट का जो आउटपुट पावर सप्लाई है इसको हमने डायरेक्टली ले जाके जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है, मेन कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिए हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इससे आउटपुट पावर सप्लाई जाके सीधे ही हमारा जो पावर कॉन्टेक्टर है इसके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट हो गया। तो I hope कि आप इसका सर्किट डायग्राम समझ गए होंगे। अब चलिए दोस्तों ये जो हमारा सर्किट डायग्राम है इसका वर्किंग भी हम समझ लेते हैं। देखिए यदि आप चाहते हो कि आपका जो motor है इस motor को हम केवल एक बार पुश बटन को प्रेस करके चालू रखें तो आपको सिंपली स्टार्ट पुश बटन यानी कि इस पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। जब आप स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करोगे तो सीधे ही पावर सप्लाई ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर में चला जाएगा और इसके ऑन होने से इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है एनसी बन जाएगा, जिससे क्या होगा पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर को पावर सप्लाई मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर ऑन कंडीशन में है। इसी प्रकार से इसी ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर का हमने एनओ कॉन्टैक्ट यहाँ पे भी इस्तेमाल किए हैं, यानी कि इसके ऑन होने से पावर सप्लाई यहाँ से भी फ्लो होते हुए इस पावर कॉन्टैक्टर में चला जाएगा और जो हमारा पावर कॉन्टैक्टर है ये ऑन हो जाएगा। आप देख सकते हो हमारा लैंप ऑन है। अब यदि आप ये चाहते हो कि आपका जो motor है इसको हम थोड़ा-थोड़ा करके ऑपरेट कराएं, यानी कि जब तक हम पुश बटन को प्रेस करें हमारा motor ऑन रहे, पुश बटन को छोड़ने के बाद motor ऑफ हो जाए, फिर से पुश बटन को प्रेस करते हैं motor ऑन, रिलीज करने के बाद motor ऑफ हो जाए, तो इस कंडीशन में क्या होगा, ये जो हमारा jog push button है इसको प्रेस करने से पावर सप्लाई तो डायरेक्टली इस पावर कॉन्टेक्टर में चला जा रहा है और जो हमारा पावर कॉन्टेक्टर है इसके प्रेस करने से ऑन हो जा रहा है, ठीक है।
लेकिन ये जो हमारा पावर कॉन्टेक्टर है, इस पावर कॉन्टेक्टर का एनो कॉन्टैक्ट हमने कहीं पे भी इस्तेमाल नहीं किए, इसीलिए क्या हो रहा है कि जो हमारा पुश बटन है इसको प्रेस करने से motor ऑन हो जाता है, लेकिन रिलीज करने के बाद motor हमारा ऑफ हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि हम किस प्रकार से एक नॉर्मल ड्यूअल स्टार्टर में किस प्रकार से हम एक jogging circuit को ऐड करेंगे। दोस्तों यदि आपको ये video पसंद आया हो तो प्लीज़ इस video पे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।